TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe. Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV.
मैं हूँ रुखसार शहजाद। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। कनेडियन सूबे ओंटेरियो में ओमिक्रॉन के फैलाव के सबब सेहत के निज़ाम पर दबाव बढ़ने लगा। सूबे में मईशत के दोबारा खुलने का इम्कान। प्रीमियर डग फोर्ड का कहना था कि हमें आने वाले दिनों और हफ्तों में नए केसेस के सुनामी का सामना है। टोरंटो में तूफ़ानी हवाएं चलने का खदशा। तेज़ हवाओं के सबब बिजली की फराहमी मुअत्तल होने का इम्कान। शहर में बुध और जुमरात के रोज़ बर्फबारी भी जारी रहेगी। कनाडा में कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद तेईस लाख से तजावुज़ कर गई। हलाकतें तीस हज़ार तीन सौ निन्यानवे हो गईं। मुल्क भर में उन्नीस लाख उनचास हज़ार नौ सौ चौंतीस से ज़ायद मरीज़ सेहतयाब हो चुके हैं। तुर्की जल्द ही दुनिया की दस बड़ी मईशतों में से एक होगा। तुर्क सदर तैयब उर्दगान का कहना है कि आलमी वबा में तुर्की जी ट्वेंटी ममालिक में सबसे तेज़ रफ्तार मुआशी कुव्वत बनकर उभरा है। बरामद शुदा मसनूआत में पिछहत्तर इकसाम तक रसाई हासिल कर चुके हैं। अमरीका ने कोरोना से बचाव के लिए गोलियों की ख़रीदारी दुगना कर दी। अमरीकी सदर का कहना है कि ये गोलियां ड्रामाई तौर पर अस्पताल दाखिले और अमवात की शरह कम करने की सलाहियत रखती हैं। हमने पहले ही दुनिया का सबसे बड़ा ऑर्डर दिया है, अब मैं इस ऑर्डर को दुगना कर रहा हूँ। तालिबान की अमरीका के ख़िलाफ़ फ़तह की नुमाइश। अमरीकी फ़ौजियों के नाम दीवार पर तहरीर कर दिए। दीवार की नुमाइश की जा रही है ताकि तालिबान की अमरीकी फोर्सेस के ख़िलाफ़ दो दहाइयों तक जारी रहने वाली लड़ाई की वजह को तक़वियत दी जाए। अमरीका में एक दिन में कोरोना के रिकॉर्ड 10 लाख से ज़ायद केसेस सामने आ गए। भारत में ओमिक्रॉन वेरिएंट से पहली मौत। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद उन्नीस करोड़ सत्तावन लाख पैंतीस हज़ार सात सौ छियानवे तक जा पहुँची। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ।
ग्रीनिश हैंड सैनिटाइजर ना ऑयली ना स्टिकी ना बदबू और मुकम्मल अब्जॉर्प्शन और हाथ नरम, मुलायम और साफ। आज ही अपनी करीबी फार्मेसी से ख़रीदें या हमारी वेबसाइट पर ऑर्डर करें। www.greenish.com।
कनाडा के सूबे में एक ऐसे मौके पर जब कोरोना और ओमिक्रॉन वायरस के केसेस में दिन ब दिन इजाफा हो रहा है, अस्पतालों में तिब्बी अमले की कमी ने शदीद मसाइल पैदा कर दिए हैं। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
ऑन्टेरियो में एक ऐसे मौके पर जब कोरोना और ओमिक्रॉन वायरस के केसेस में दिन ब दिन इजाफा हो रहा है, अस्पतालों में तिबी अमले की कमी ने शदीद मसाइल पैदा कर दिए हैं। महकमा सेहत के हुक्काम का कहना है कि अस्पतालों में आई सी यू पर दबाव बढ़ता जा रहा है, जबकि मरीजों को संभालने के लिए मज़ीद तिबी अमला दस्तियाब नहीं है। ऐसी सूरत में अगर मज़ीद केस सामने आए तो सूरत हाल तशवीशनाक हो सकती है। हुक्काम ने हुकूमत से अमले की फराहमी का मुतालबा किया है। ऑन्टेरियो के सेहत के अहदेदारों ने कहा कि सूबे में बुध से शुरू होने वाली तमाम सर्जरीज में ताख़ीर होगी, क्योंकि सूबा अस्पताल में बढ़ते हुए दाखिलों और अमले की बढ़ती हुई गैर हाज़िरियों के दोहरे दबाव से दो चार है। हमें इस वक्त के लिए तैयार रहने की ज़रूरत है, जहाँ फराहम की जाने वाली देखभाल इस किस्म की नहीं होगी जैसी हम चाहते हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि हुक्काम ख़तरे को कम करने के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं। क्यूबैक पब्लिक हेल्थ के एक सीनियर स्ट्रेटेजिक मेडिकल एडवाइज़र ने एक तकनीकी ब्रीफिंग में बताया कि इन्फेक्शन की आला सतह को देखते हुए दस दिन की तन्हाई की मुद्दत मुआशरे को मफलूज कर देगी। दूसरी जानिब प्रीमियर डग फोर्ड ने ऐलान किया कि सूबा तेज़ी से फैलते हुए ओमिक्रॉन वेरिएंट के जवाब में दोबारा खोलने के अपने रोड मैप के दूसरे मरहले में वापस जाएगा, जिसकी वजह से पिछले कुछ हफ्तों में रिकॉर्ड केसेस सामने आए हैं। जैसा कि आप जानते हैं, दुनिया के दीगर सूबों और ममालिक की तरह पूरे सूबे में ओमिक्रॉन केसेस की तादाद तेज़ी से बढ़ रही है। हमें आने वाले दिनों और हफ्तों में नए केसेस के सुनामी का सामना है। महकमा तालीम ने ऐलान किया कि सूबे भर में कोविड नाइन्टीन केसेस में ड्रामाई इजाफे की वजह से तलबा क्लासरूम्स में वापस नहीं आएंगे और सत्रह जनवरी तक अमली तौर पर सीखेंगे।
एनवायरनमेंट कनाडा की जानिब से टोरंटो में तूफ़ानी हवाओं के पेश नज़र खुसूसी मौसमी वार्निंग जारी की गई है, जबकि शहर में बारिश और बर्फबारी का भी इम्कान है। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं।
एनवायरनमेंट कनाडा की जानिब से टोरंटो में तूफ़ानी हवाओं के पेश नज़र खुसूसी मौसमी वार्निंग जारी की गई है, जबकि शहर में बारिश और बर्फ़बारी का भी इम्कान है। महकमा मौसमियात की जानिब से जारी वार्निंग में कहा गया है कि शहर में सत्तर से अस्सी किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ्तार से तेज़ हवाएँ चलेंगी, जिनके सबब शहर में सर्दी मज़ीद बढ़ जाएगी। मौसमियाती एजेंसी इंतबाह कर रही है कि इस रफ्तार से चलने वाली हवाओं के सबब बिजली की फराहमी मुअत्तल हो सकती है, जबकि दरख्तों समेत कमज़ोर तनसीबात को नुकसान पहुँच सकता है। इन्वायरमेंट कनाडा की जानिब से लोगों को ड्राइविंग के दौरान एहतियात का मशवरा दिया गया है। शहर में बुध और जुमेरात के रोज़ बर्फ़बारी भी जारी रहेगी, जबकि इन दो रोज़ के दौरान जुमेरात के रोज़ दर्जा हरारत ज़्यादा से ज़्यादा मनफी एक, जबकि कम से कम मनफी नौ डिग्री सेंटीग्रेड तक जा सकता है।
ओंटारियो सूबे में कोरोना केसेस की तादाद सबसे ज़्यादा है। सूबे भर में कोरोना वायरस से मुतासर होने वालों की तादाद आठ लाख पाँच हज़ार अट्ठानवे तक जा पहुँची है। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में।
कनाडा में कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद तेईस लाख से तजावुज़ कर गई। कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में एक बार फिर इजाफा देखने में आ रहा है। आखिरी इत्तलात के मुताबिक कनाडा भर में कोरोना के मरीजों की मजमूई तादाद तेईस लाख दो हज़ार छः सौ पचानवे तक जा पहुँची है, जबकि हलाकतें तीस हज़ार तीन सौ निन्यानवे हो गई। मुल्क भर में उन्नीस लाख उनचास हज़ार नौ सौ चौंतीस से ज़ायद मरीज़ सेहतयाब हो चुके हैं। ऑन्टेरियो सूबे में कोरोना केसेस की तादाद सबसे ज़्यादा है। सूबे भर में कोरोना वायरस से मुतासर होने वालों की तादाद आठ लाख पाँच हज़ार अट्ठानवे तक जा पहुँची है, जबकि हलाकतों की तादाद दस हज़ार दो सौ उनतीस है। कनाडा में कोरोना वायरस के सबब सबसे ज़्यादा हलाकतें क्यूबैक सूबे में हुई हैं। सूबे में कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद छः लाख इक्यावन हज़ार तीन सौ अट्ठाईस है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बायस होने वाली हलाकतों की तादाद ग्यारह हज़ार सात सौ साठ तक पहुँच चुकी है। कैनेडियन सूबे अल्बर्टा में भी इस मोहलिक वबा में इजाफा देखने में आ रहा है। अल्बर्टा सूबा इस वक्त कोरोना वायरस की वजह से बहरानी सूरत हाल का सामना कर रहा है। सूबे में तीन लाख उन्नासी हज़ार तीन सौ चौहत्तर अफराद कोरोना वायरस से मुतासर हुए हैं, जबकि तीन हज़ार तीन सौ बाईस अफराद हलाक हो चुके हैं। ब्रिटिश कोलंबिया में केसेस की तादाद दो लाख चौंसठ हज़ार एक सौ इक्यासी है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस से होने वाली हलाकतों की तादाद दो हज़ार चार सौ तेईस है।
तुर्क सदर रजब तैयब उर्दवान ने इस अज़म का इजहार किया है कि तुर्की जल्द ही दुनिया की दस बड़ी मईशतों में से एक होगा। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
तुर्क सदर रजब तैयब उर्दवान ने इस अज़म का इजहार किया है कि तुर्की जल्द ही दुनिया की दस बड़ी मईशतों में से एक होगा। तुर्क मीडिया के मुताबिक सदर उर्दवान ने कहा कि आलमी वबा में तुर्की जी ट्वेंटी ममालिक में सबसे तेज़ रफ्तार मुआशी क़ुव्वत बनकर उभरा है और आने वाले अरसे में तुर्की दुनिया की दस बड़ी मईशतों में से एक होगा। इससे कबल इस्तांबुल में मुनक़िदा प्रेस कॉन्फ्रेंस में सदर उर्दवान ने साल दो हज़ार इक्कीस में गैर मुल्की तिजारत के आदाद शुमार पेश किए थे। उन्होंने कहा कि तुर्की की दो हज़ार इक्कीस में बरामदात दो सौ पच्चीस अशारिया तीन छः बिलियन डॉलर रही। गुज़िश्ता साल के मुकाबले में बत्तीस अशारिया नौ फ़ीसद इजाफा हुआ, जो कि तारीख़ में एक रिकॉर्ड है। सदर उर्दवान का कहना था कि गैर मुल्की तिजारत का हजम दो हज़ार दो में सिर्फ सत्तासी अशारिया छः बिलियन डॉलर था, जो दो हज़ार इक्कीस में बढ़कर चार सौ उनहत्तर अशारिया सात बिलियन डॉलर तक पहुँच गया। तुर्की बहरानों पर पाने वाला ही नहीं, बल्कि बहरानों को अपने हक में बदलने वाले मुल्क की हैसियत इख्तियार कर चुका है। हम बरामद शुदा मसनूआत में पिछहत्तर इकसाम तक रसाई हासिल कर चुके हैं, जो कि जमहूरिया की तारीख़ में सबसे ज़्यादा बरामदी इकसाम की हैसियत रखते हैं।
अमरीकी सदर जो बाइडन ने कोरोना से बचाव के लिए फ़ाइज़र गोलियों की ख़रीदारी दुगना कर दी। उनका कहना था कि हमने पहले ही दुनिया का सबसे बड़ा ऑर्डर दिया है, अब मैं इस ऑर्डर को दुगना कर रहा हूँ। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
अमरीकी सदर जो बाइडन ने कोरोना से बचाव के लिए फ़ाइज़र गोलियों की ख़रीदारी दुगनी कर दी। अमरीकी सदर ने वाइट हाउस में माहिरीन की टीम से मुलाकात के बाद गोलियों की तादाद एक करोड़ से बढ़ाकर दो करोड़ करने का ऐलान किया। अमरीकी सदर ने कहा कि ये गोलियां ड्रामाई तौर पर अस्पताल दाखिले और अमवात की शरह कम करने की सलाहियत रखती हैं। हमने पहले ही दुनिया का सबसे बड़ा ऑर्डर दिया है, अब मैं इस ऑर्डर को दुगना कर रहा हूँ। अमरीकी सदर का कहना था कि ओमिक्रॉन के बारे में फ़िक्रमंद रहें, लेकिन घबराएं नहीं। अगर आपने वैक्सीन नहीं लगाई तो बाज़ अफराद मर सकते हैं। वाज़ेह रहे कि अमरीकी इदारे फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन ने 22 दिसंबर को फ़ाइज़र की पैक्सलोविड गोली की हंगामी हालत में इस्तेमाल की मंजूरी दी थी। साथ ही अमरीका में कोरोना केसेस में तशवीशनाक इजाफा जारी है। 24 घंटों में कोरोना केसेस की तादाद पाँच लाख चालीस हज़ार से तजावुज़ कर गई, जबकि अमवात की तादाद भी एक हज़ार सात सौ पचास हो गई है।
अफ़गानिस्तान के सूबे गज़नी के गवर्नर हाउस के अहाते में तालिबान ने अमरीकी फ़ौज के साबिक अड्डे की दीवारों के कुछ हिस्सों को नुमाइश पर लगाया है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
अफ़गानिस्तान के सूबे गज़नी के गवर्नर हाउस के अहाते में तालिबान ने अमरीकी फ़ौज के साबिक अड्डे की दीवारों के कुछ हिस्सों को नुमाइश पर लगाया है। रिपोर्ट के मुताबिक एक दीवार पर उन अमरीकी फ़ौजियों के नाम कुनिंदा हैं जिन्होंने अमरीका की तवील तरीन जंग के दौरान सूबे में खिदमात सर अंजाम दी थी, जैसा कि माजी में फ़ौजी करते आ रहे हैं। अमरीकी फोर्सेस के अहलकार भी बेसिस की दीवारों और दीगर मकामात पर जहां वो तैनात होते थे, दीवारों को अपने नामों से भर देते थे। ताहम अब ऐसी ही एक दीवार की नुमाइश की जा रही है ताकि तालिबान की अमरीकी फोर्सेस के खिलाफ दो दहाइयों तक जारी रहने वाली लड़ाई की वजह को तक़वियत दी जाए। तालिबान के सूबाई सकाफत के सरबराह मुल्ला हबीबुल्लाह मुजाहिद ने बताया कि हमें अफगानों, दुनिया और आने वाली नस्लों को दिखाना होगा कि हमने अमरीकियों को शिकस्त दे दी है, चाहे वो खुद को दुनिया की सबसे ताकतवर कौम कहें।
अमरीका में कोरोना वायरस की ओमिक्रॉन किस्म के तेज़ी से फैलने के सबब एक दिन में 10 लाख से ज़ायद केसेस सामने आए, जो कि एक आलमी रिकॉर्ड है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
भारत में आलमी वबा कोरोना वायरस के ओमिक्रॉन वेरिएंट से पहली मौत रिपोर्ट हुई है। भारतीय वज़ारत सेहत के हुक्काम का कहना है कि रियासत राजस्थान में ओमिक्रॉन का मरीज़ इंतकाल कर गया है। हुक्काम का ये भी कहना है कि भारत में ओमिक्रॉन केसेस की तादाद दो हज़ार एक सौ पैंतीस हो गई है। अमरीका में कोरोना वायरस की ओमिक्रॉन किस्म के तेज़ी से फैलने के सबब एक दिन में दस लाख से ज़ायद केसेस सामने आए, जो कि एक आलमी रिकॉर्ड है। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासिरा अफराद की तादाद उनतीस करोड़ सत्तावन लाख पैंतीस हज़ार सात सौ छियानवे तक जा पहुंची है।
जबकि इस मूजी वायरस से अमवात चौवन लाख छिहत्तर हज़ार पाँच सौ पचपन हो गई। पच्चीस करोड़ बासठ लाख छप्पन हज़ार एक सौ नवासी मरीज़ सेहत याब हो चुके हैं। कोरोना वायरस के केसेस और इससे अमवात के एतबार से अमरीका ताहाल पहले नंबर पर है, जहाँ इस वायरस से अब तक आठ लाख इक्यावन हज़ार चार सौ उनतालीस अफराद मौत के मुँह में पहुँच चुके हैं, जबकि इससे बीमार होने वालों की मजमूई तादाद पाँच करोड़ अस्सी लाख चालीस हज़ार सात सौ बीस हो चुकी है। एक अरब से ज़ायद आबादी वाला मुल्क भारत कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद के हवाले से दूसरे नंबर पर है, जहां इस वायरस से चार लाख बयासी हज़ार पाँच सौ इक्यावन हलाकतें हो चुकी हैं, जबकि इससे मुतासरा तीन करोड़ पचास लाख अट्ठारह हज़ार तीन सौ अट्ठावन मरीज़ सामने आ चुके हैं। सऊदी अरब इसी फहरिस्त में चौंसठवें नंबर पर पहुंच चुका है, जहां कोरोना वायरस से अब तक कुल अमवात आठ हज़ार आठ सौ तिरासी रिपोर्ट हुई हैं, जबकि मुमलिकत में कोरोना मरीजों की तादाद पाँच लाख बासठ हज़ार चार सौ सैंतीस तक जा पहुँची है।
TAG TV के पाकिस्तान स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद ख़बरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TAG TV.
TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe. Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV.